नमस्कार मित्रों, मैं Chandan Singh आज cancer जैसी भयावह बीमारी के बारे में आपको कुछ जरूरी जानकारियां बताना चाहता हूं। Jagriti TV में आपका स्वागत है। इस तरह की ढेर सारी विभिन्न जानकारियां प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें और साथ ही साथ घंटे का बटन दबाना ना भूलें। तो आइए जानते हैं आठ ऐसे फूड्स के बारे में जो आपको cancer से बचाने वाले हैं। cancer एक ऐसी खतरनाक बीमारी है जिसके मामले दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। यह कहा जाता है कि बीमारी के इलाज से बेहतर है कि हम समय रहते उससे बचाव सुनिश्चित करें। चूँकि खान-पान का हमारे स्वास्थ्य से सीधा ताल्लुक है, हेल्थ एक्सपर्ट का कहना है कि बाजार में सहजता से उपलब्ध कुछ खास खाद्य पदार्थों में cancer रोधी गुण होते हैं, इसलिए इसके सेवन से cancer के खतरे को कम करना काफी हद तक मुमकिन है। अक्सर लोग सब्जी और अन्य व्यंजनों का स्वाद बढ़ाने के लिए टमाटर का इस्तेमाल करते हैं, पर इसके फायदे उससे कहीं अधिक हैं। विभिन्न शोध अध्ययनों से यह बात सामने आई है कि टमाटर के सेवन से पुरुषों में प्रोस्टेट cancer का खतरा कम होता है। इसमें लाइकोपेन नामक तत्व प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो इसकी लाल रंगत के लिए जिम्मेदार होने के साथ ही इसे cancer रोधी गुणों से भरपूर बनाता है। टमाटर के बाद अब बारी आती है लहसुन की। स्वाद के चलते लहसुन का इस्तेमाल व्यंजनों में प्रमुखता से किया जाता है। इसमें अनेक औषधीय गुण भी समाये हैं। विभिन्न शोध अध्ययनों से यह बात साबित हो चुकी है कि लहसुन में cancer रोधी तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। लहसुन का नियमित सेवन भोजन, नली, पेट और प्रोस्टेट के cancer का खतरा कम करता है। लहसुन में एलिसिन नामक एक्टिव कंपाउंड पाया जाता है। यह तत्व cancer कोशिकाओं की उत्पत्ति और उनके फैलने से रोकने में मदद करता है। तीसरे नंबर पर काली मिर्च का स्थान आता है। सब्जी, सलाद या सैंडविच का जायका बढ़ाने में लोग काली मिर्च का इस्तेमाल करना पसंद करते हैं। इसके औषधीय गुण भी कुछ कम नहीं होते। काली मिर्च में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज से युक्त केमिकल कंपाउंड पिपराइन पाया जाता है। अमेरिका की यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन के शोधकर्ताओं का कहना है कि काली मिर्च के सेवन से ब्रेस्ट ट्यूमर की cancer कोशिकाओं में कमी आने की बात सामने आई है। इसके सेवन से स्वास्थ्य कोशिकाओं को नुकसान नहीं होता। काली मिर्च में मौजूद विटामिन्स और अनेक एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर से विषैले तत्वों को बाहर निकालने में मददगार साबित होते हैं। इसी क्रम में अगला नंबर लाल अंगूर का आता है। गर्मी की दस्तक के साथ ही बाजार में अंगूर की आवक बढ़ जाती है। इस रसीले फल का सेवन न सिर्फ मज़ेदार स्वाद बल्कि औषधीय गुणों के चलते भी लाभकारी माना जाता है। खासकर लाल अंगूर के छिलके में रेस्वेराट्रोल नामक एक विशेष एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। यह तत्व cancer कोशिकाओं की उत्पत्ति और उन्हें फैलने से रोकता है। अमेरिका के नेशनल cancer इंस्टीट्यूट ने अपने अध्ययनों के जरिए इस बात की पुष्टि की है कि रेस्वेराट्रोल नामक तत्व कई प्रकार के cancer की कोशिकाओं को फैलने से रोकने में मददगार है। आप सभी लोगों ने ग्रीन टी का नाम सुना होगा। फिटनेस को लेकर सजग लोगों का फेवरेट पेय पदार्थ है ग्रीन टी। शरीर का डिटॉक्स करने और मेटाबॉलिज्म तेज करने संबंधी इसके फायदे से हम सभी परिचित हैं, पर इसकी एक खासियत यह भी है कि इसमें cancer रोधी गुण भी होते हैं। साथ ही इसमें प्रचुर मात्रा में पॉलीफेनॉल्स नामक एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं, जो इन्फ्लेमेशन को कम करने और cancer में लड़ने में मदद करते हैं। विभिन्न शोध अध्ययनों से यह बात निकलकर सामने आई है कि ग्रीन टी का सेवन ब्रेस्ट cancer, प्रोस्टेट cancer और कोलोरेक्टल cancer का खतरा कम करता है। स्ट्रॉबेरी फल से हम सभी भली भांति परिचित हैं। स्ट्रॉबेरी फल में एलेजिक एसिड नामक फाइटोकेमिकल प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि यह पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स cancer की बीमारी से लड़ने में मदद करता है। यह फाइटोकेमिकल cancer उत्पन्न करने वाले तत्वों को निष्क्रिय करता है और cancer कोशिकाओं की ग्रोथ को धीमा करता है। अगला नंबर बीन्स का आता है। आजकल बाजार में विभिन्न प्रकार के बीन्स सरलता से उपलब्ध हो जाती है। इन्हें अपने आहार में शामिल करके cancer के खतरे को कम किया जा सकता है। हेल्थ एक्सपर्ट्स के मुताबिक इनमें ऐसे फाइटोकेमिकल्स पाए जाते हैं जो शरीर की कोशिकाओं को ऐसी किसी भी क्षति से सुरक्षित रखते हैं जिसकी वजह से cancer होता है। इस संबंध में किए गए शोध अध्ययनों से यह बात सामने आई है कि इनके सेवन से cancer कोशिकाएं बढ़ने की रफ्तार को धीमा किया जा सकता है। और अंत में मैं बात करना चाहूंगा हरी पत्तेदार सब्जियों का। संतुलित आहार का महत्वपूर्ण हिस्सा ये हरी पत्तेदार सब्जियां हैं सरसों, सोमा मेथी, पालक, सलाद पत्ता, केल इत्यादि हरी पत्तेदार सब्जियों में folate fibre, beta carotene, lutein और कैरोटोनाइड्स इत्यादि पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। ये तत्व शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के साथ ही मुंह, पेनक्रियाज, फेफड़े और पेट के cancer का खतरा भी कम करते हैं। यही नहीं, एंटीऑक्सीडेंट्स से भरपूर हरे पत्तेदार सब्जियों का सेवन ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखने व दिल की बीमारी का खतरा कम करने में भी मदद करता है।